Welcome to Azim Academy. Guys, ये RAPID REVISION CLASS का थर्ड वीडियो है। अगर आपने फर्स्ट और सेकंड वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको देख लें, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस आज का ये वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, फैज़ के ख़ुतूत निगारी के मजमुए का नाम क्या है? ऑप्शन ए है ऊद हिंदी, बी सलीबी मेरे दरीचे में, सी ख़ुतूत फैज़, डी गुबार ख़ातिर। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट हो सकता है, सही हो सकता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, ये राइट आंसर है। फैज़ के ख़ुतूत निगारी के मजमुए का नाम है सलीबी मेरे दरीचे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सआदत हसन मंटो की पैदाइश कहाँ हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सआदत हसन मंटो की पैदाइश कहाँ हुई थी? Option A Banaras, B Punjab, C Kashmir, D Delhi. इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पंजाब। सआदत हसन मंटो की पैदाइश पंजाब में हुई थी। गाइज, अगर आप डेली रिवीजन का क्लास देखते हैं, डेली रिवीजन का वीडियो देखते हैं, तो आपका 10 मिनट के अंदर, 8 मिनट के अंदर पूरा रिवीजन हो जाएगा। तो ज़रूर आप रिवीजन क्लास को ज्वाइन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंशी प्रेमचंद ने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किस नावल से किया था? ये भी बहुत ही अहम क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है। मुंशी प्रेमचंद ने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किस नावल से किया था? ऑप्शन ए है एक मामू का रोमान, बी बाज़ार हुस्न, सी हम खरमा व हम सवाब, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए एक मामू का रोमान। सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए एक मामू का रोमान। मुंशी प्रेमचंद ने अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ इस नावल से किया था, एक मामू का रोमान। तो right answer is option A. Next question है, उर्दू शायरी में ज़्यादातर मतरूक अल्फाज का इस्तेमाल किसने किया है? ये भी बहुत अहम क्वेश्चन है, ये एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, इस तरह का क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछा जाता है। उर्दू शायरी में ज़्यादा मतरूक अल्फाज का इस्तेमाल किसने किया है? ऑप्शन ए है मीर तकी मीर, बी सौदा, सी नज़ीर अकबराबादी, डी इंशा। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नज़ीर अकबराबादी ने ज़्यादातर मतरूक अल्फाज का इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्दीक मुजीबी की पीएचडी के निगरां कौन थे? सिद्दीक मुजीबी के पीएचडी के निगरां कौन थे? Option A professor Sheen Akhtar, B Noon Mim Rashid, C Wahab Danish, D Manzar Shihab.
इसका राइट आंसर है professor Sheen Akhtar. Option A is the right answer. Siddique Mujibi के पीएचडी के निगरां कौन थे? Professor Sheen Akhtar. Right answer is option A. Next question है, मुंदरजा ज़ैल में इलियास अहमद गद्दी का सफ़रनामा है। मुंदरजा ज़ैल में इलियास अहमद गद्दी का सफ़रनामा है। ऑप्शन ए है लक्ष्मण रेखा के पार, ऑप्शन बी बग़ैर आसमान की ज़मीन, ऑप्शन सी आदमी, डी थका हुआ दिन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मुंदरजा ज़ैल में इलियास अहमद गद्दी का सफ़रनामा है लक्ष्मण रेखा के पार। ये बांग्लादेश का सफ़रनामा है लक्ष्मण रेखा के पार। Right answer is option A. Next question है, शाद अजीमाबादी के वालिदा का नाम क्या था? Option A Arifa Begum, option B Batulan Bibi, option C Zulekha Bibi, D Sumaiya Bibi. Batulan Bibi ये इलियास अहमद गद्दी के वालिदा का नाम है। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है option A Arifa Begum. Arifa Begum. Next question है, नज़ीर अकबराबादी की नज़्म मुफलिसी में कुल कितने बंद हैं? ऑप्शन ए चौंतीस, बी बत्तीस, सी अड़तीस, डी चालीस। इसका सही जवाब है option A thirty four. Total कितने बंद हैं? नज़ीर अकबराबादी के नज़्म मुफलिसी में टोटल कितने बंद हैं? थर्टी फोर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैज़ और इकबाल के मुश्तरका उस्ताद का नाम क्या था? फैज़ और इकबाल के मुश्तरका उस्ताद का नाम क्या था? Option A Mir Hasan, option B Syed Hasan, option C Amin, Syed Amin, D Mushafi. इसका सही जवाब है option A Mir Hasan. Option A is the right answer. Next question है, उमराव जान अदा मिर्ज़ा हादी रुसवा का बेहतरीन तख्लीक है, इसको कब लिखा गया है? ऑप्शन ए है अट्ठारह सौ छियानवे, बी अट्ठारह सौ तिरानवे, सी अठारह सौ निन्यानवे, डी अठारह सौ पचपन। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी अट्ठारह सौ निन्यानवे। अट्ठारह सौ निन्यानवे में लिखा गया है। उमराव जान कब लिखा गया? अठारह सौ निन्यानवे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, दिले मुस्तर से पूछ ए रौनक बज़्म, मैं खुद आया नहीं लाया गया हूँ। मुंदरजा बाला शेर में मुस्तामल लफ्ज़ दिले मुस्तर का माना क्या है? ऑप्शन ए बेचैन दिल, बी खूबसूरत दिल, सी प्यार करने वाला दिल। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए बेचैन दिल, दिले मुस्तर बेचैन दिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीरन को नाचने गाने की तालीम किसने दी थी? Option A Khanam, B Peer Bakhsh, C Fakhrunnisa, D Bua Husaini. बहुत ही आसान सा सवाल है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए खानम ने अमीरन को नाचने गाने की तालीम दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू शायरी का नुमाइंदा शायर कौन है? A Akbar Allahabadi, B Nazir Akbarabadi, C Faiz, D Josh. इसका सही जवाब है option B Nazir Akbarabadi. Next question है, फैज़ अहमद फैज़ की पैदाइश कहाँ हुई है? Option A Delhi, B Lucknow, C Sialkot, D Lahore. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी फैज़ अहमद फैज़ की पैदाइश सियालकोट में हुई है, 1911 को हुई थी इनकी पैदाइश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंदरजा ज़ैल में इलियास अहमद गद्दी के अफसानवी मजमुए हैं। ऑप्शन ए आदमी थका हुआ दिन, बी ज़ख्म और मरहम, सी सुर्ख नोट और लक्ष्मण रेखा, डी फायर एरिया और घर बहुत दूर है। सही जवाब है ऑप्शन ए आदमी और थका हुआ दिन। ये क्या है? इलियास अहमद गद्दी के अफसानवी मजमुए हैं, आदमी और थका हुआ दिन, आदमी और थका हुआ दिन। गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। Thank you.